बहुत कम ही लोगों को ये बात मालूम है, लेकिन सुपरस्टार salman khan जो tiger 3 फिल्म के साथ बॉलीवुड इंडस्ट्री में फिर करने वाले हैं कमान, और इसी के साथ साथ अंतिम उनकी जो फिल्म होगी जिसमें आयुष शर्मा सलमान के ब्रदर इन लॉ नजर आएंगे नेगेटिव रोल प्ले करते हुए। बॉलीवुड के दो बड़े कलाकार होंगे सलमान से भिड़ते हुए, एक फिल्म में आयुष तो दूसरी tiger 3 में इमरान हाशमी, ये कहा जा रहा है। हालांकि salman khan की फिल्मों की लीड एक्ट्रेसेस की चर्चा हमेशा रही है। tiger 3 की ही बात कीजिए तो बार्बी डॉल कटरीना फिर salman khan के साथ स्क्रीन पर नजर आएंगी। अब तक maina pyar kyun kiya से लेकर ek tha tiger, tiger zinda hai से लेकर भारत जैसी फिल्मों में सलमान की प्रेमिका से लेकर मिसेस बनने तक का सफर तय करने वाली कटरीना के बारे में आज हम आपके बीच कुछ ऐसी बातें करना चाहेंगे जो शायद आपको मालूम ना हो। katrina kaif के बारे में सलीम और सलमा का क्या कहना है? क्या आपने कभी सुना है कि katrina kaif salman khan की ही फेवरेट नहीं, सलमान के मॉम और डैड की भी बहुत करीब है। कभी सलमान की मां का ख्याल रखती है तो कभी सलमान की सौतेली मां हेलन का भी ख्याल रखती हैं कटरीना। कभी सलीम खान के काफी क्लोज नजर आती हैं कटरीना। एक बार एक बुक लॉन्च के मौके पर salman khan से ज्यादा कटरीना सलीम खान के करीब बैठी हुई उनके साथ गुफ्तगू करते नजर आई थी। वेल, सलीम ने salman khan को शादी करते हुए देखने की उम्मीद ही छोड़ दी है, ये भी सब जानते हैं। उन्होंने कहा ये तो अब ईश्वर ही बता सकते हैं कि salman khan शादी करेंगे या नहीं, लेकिन salman khan के फैंस के लिए एक बड़ी खुशखबरी है कि सलमान ने कटरीना के साथ फिर से स्क्रीन पर काम करने का फैसला इसलिए भी लिया है क्योंकि सलमान और कटरीना को परफेक्ट कपल के तौर पर देखना उनके परिवार ने भी चाहा है। अर्पिता और अलवीरा की फेवरेट तो हैं ही कटरीना, जो चाहती थी कि भाभी बन जाए कटरीना salman khan की पत्नी बनकर उनके घर की, लेकिन मिसेस खान जिन्हें सलमान बनाना चाहते थे उनकी एक गलती की सजा ऐसी मिली कि कटरीना की गलती के बाद कभी वो उन्हें मिसेस खान का बनाने का सपना नहीं देख पाए। लेकिन कटरीना की शादी का सपना और उनके बच्चों हो इसका सपना तो सलमान आज भी देखते हैं। अब salman khan चाहते हैं कि कटरीना बेबी प्लानिंग भी करे और शादी भी करे, और इसी बीच खान परिवार ने सलमान कटरीना की फिल्म को लेकर एक्साइटमेंट जाहिर की है क्योंकि लतुल अग्निहोत्री इस फिल्म को लेकर पैसे लगा रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि ये जोड़ी वाकई में खान परिवार को बड़ा सरप्राइज ऐसे ही देती रहे और salman khan से लेकर खान परिवार की उम्मीदों पर कटरीना खरी उतरे, ना सिर्फ फिल्मों में जबरदस्त एक्टिंग कर ब्लॉकबस्टर इस फिल्म को बनाए बल्कि रियल लाइफ में मैरिज का प्लान जरूर करे। फिलहाल लेंगे आपसे यही इजाजत, देखते रहे next9news। नमस्कार।